हलो फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है तिमिर चिकित्सा इससे पहले वाली वीडियो में हमने जो तिमिर व्यादी है उसके पटल के अकॉर्डिंग क्या के लक्षन होंगे दोशा नुसार या तिमिर काच और लिंगनाश इनके बारे में पढ़ा था अब हम पढ़ते हैं उ प्रियोग करना है उन्होंने त्रिफला की इंपॉर्टेंस वताई है तिमिर में तो त्रिफला का दोशा नुसार कैसे जैसे वात है अगर वातज तिमिर है तो त्रिफला चूर्ण को तेल के साथ प्रियोग करना है पितज है तो त्रिफला घृत को परचूर घृत के साथ यानि quantity और ज़ाधा एड़ करती है गुरुत की फिर अगर कफज तिमिर है तो त्रिफला चोड़न है जो उसको मदू के साथ प्रियोग करने को इन्होंने बोला है इसके अलाबा मेश श्रिंगी का जो फल या कलक है उससे सिद किया हुआ जो घृत है उसका प्रियोग करने को फिर अचारिय वागवट है उन्होंने बोला अगर तिमिर राग को प्राप्त हुआ हो तो रक्त मोक्षन आपको नहीं करना उतला रेडनेस भी है आँखों में पेशेंट की और तिमिर भी हो रहा है तब उसी रा मोक्षन ना करें घृत कौन-कौन से प्रियोग करने जिवन तोल है आमलकी है यव है इनका सेवन करने को बोला फिर ये बोलते हैं जो तिमिर है वो याप्य है जो हमारे छे तिमिर है वो याप्य है तो उनमें सिरा मोक्षन करना है आपको और जो विरेचक द्रव्य है विरेचक द्रव्य से सिध किया हुआ जो घृत है वो पेशन को प लाकर और मधू में मिलाकर इनका त्रिफला के साथ आपको प्रियोग करना है। पिपली है मधू सेंधव जांगल मांस। पिपली है मधू सेंधव काशिस इनमें रसांजन को मिलाकर नेत्र में प्रियोग करना है। तो ये तिक्ष्ण आउश्दियां हमारी सारी कफज में यूज हुए। फिर बात करते हैं सन्नी पातज दिमिर की। सन्नी पातज के लिए जो सोविरांजन है उसको रेड हॉट करके अगनी में आपने तप्त किया। फिर उसके बाद क्या करना है। मुत्रवर्ग है या त्रिफला क्वात है जो उसमें बुझाना है। उसके बाद क्या करना है। जो पक्षी होते हैं उनकी अस्थियों में जो उनका अंदर से जो हो एक खोकला जो भाग होता है अस्थि का। यानि जो space बचा वो hollow space है उसमें इसको भर देना है फिर एक मास तक उसको जो flow करने वाला water उसमें रखना है और उसमें मुलेठी चुन मिलाकर जो है वो आँखों में use करना है as a engine ठीक है फिर रक्तज के लिए क्या बुला हुनने रक्तज तिमिर में क्या करना है पित नाशक ज सायर चिकित सा है अब एक है हमारा slash link नाश कफज लिंग नाश अकेला यही लिंग नाश है जिसको बताया गया है शस्त्र साध्य शस्त्र साध्य मतलब आप इसमें क्या है surgery इसमें करने को बोला है तो क्या बोला सबसे पहले आपको देखना है कि patient की दृष्टी देख लेनी है कफज लिंग नाश में हमने पढ़ा कि दृष्टी के क्या लक्षन आएंगे तो उस तरीके से आपको पहले जो patient की दृष्ट उसको examine करना है अगर वो suitable है शस्त्र कर्म के लिए तब ही आपको शस्त्र कर्म करना है कब करना है अगर कफज लिंग नाश जो अच्छे से पक पाक हो गया हो patient को कुछ दिखाई नहीं दे रहा है और जल के भवर के समान जो दृष्टी उसकी चंचल है तब आपको क्या करना उसमें वेधन कर्म करने को बोला है तो अचारे सुशुत क्या बोलते है patient का पहले आपने स्निहन कराना है स्निहन के बाद मृदू स्वेधन उसके बाद ऐसी condition मतलब ना जादा उश्नता हो ना जादा शीतलता हो तो रोगी को यंतरित करके आराम से बिठा के उसको क्या बोल है उसमें अपांग की ओर अपांग प्रदेश है जो जो आउटर केंथस है उसकी तरफ क्या करना है ऐसा चिद्र जहां पे मतलब ना तो बहुत ज़्यादा पार्शुर में ना ज़्यादा उपर ना ज़्यादा नीचे तो देवकरी चिद्र है उसमें आपने क्या करना है य वो वक्रा शलाका तो यह यह शलाका का नाम आपको याद होना जाए यह वक्रा नाम की जो शलाका है उससे वेधन करने को बोला है सम्यक वेधन आपको कैसे पता चलेगा सम्यक वेधन होने पर एक विशिष्ट जो है वो अवाज आएगी वहाँ से और जल के समान जो है वो पदार्थ मेत्र से निकलेगा तो जब सम्यक वेधन हो जाए तब उस स्थान पर आपको इस्तरी दुख दर्ष से सेवचन करने को बोला है और शलाका का जो अगर भाग है जो यव वकरा शलाका है इससे वेधन कर दिया फिर इसी के अगर भाग से जो दृष्टी मंड़ है उसका लेखन भी करना है फिर जो नासीका है उसके एक चिद्र को बद करके पेशन को स्मीज ठीकने को बोलना है जिससे क्या होगा जो कफ है उसका निरहरण हो जाएगा जब दृष्टी बिलकुल जैसे अकाश में जो सूरिया चमकता है उसके जैसे दृष्टी चमकने लगे पेशन को किसी प्रकार की वेधना ना हो, संमय को उसका लेखन हो गया है, दोश अच्छे से निकल गये हैं तब आपको क्या करना है, धीरे धीरे वो जो शलाका की उसको बाहर निकालना है, जो नेतर का भाग है, जा पर आपने शलाका का यूज किया, यानि वेधन किया महाँ पे घुरत है जो वो डालके नेतर पे पटबंधन ऐसे कर देना है अगर दोश अच्छे से ना निकले हो तो पुने उसको स्नेहन स्वेधन करागे फिर से वेधन कराया जाता है फिर patient को बोलना है कि उसको अहार नियंतरित करना है यानि अहार क्या उसके लिए पत्थे उनको बताना है वात रहित स्थान पर रहने है उसको और उदगार जो वो कास या स्पिटिंग करना ये सब चीजें उसको वर्जित बताने है कि ऐसा ना करें वो फिर थर्ड यानि तीसरे दिन क्या करना उस पट्टी को खोल कर जो वातगन कशाय है उससे नेत्र का प्रक्षालन करना है फिर से उस जो पेशन को ऐसी पट्टी बांग देनी है नेत्र पे ठीक है तो जो शलाका इसमें यूज कर है नाम याद होना जी यह वक्रा शलाका है शोथ, चोश या फिर अधिमन्त, अधिव्यादियां हो सकती है मान सिवरिद्धी हो सकती है तो यह हमारा जो ट्रीटमेंट है वो कफज लिंगनाश का जो की शस्तर साथ है अब आपको कोश्चन देखना है कि आपसे कैसे पूछा गया अगर पटल के अकॉडिक तिमिर पू अगर सिर्फ ऐसे लिखके आए कि तिमिर व्यादी है जो उसके लक्षन उनके भेद और चिकित्सा का वर्णन करे तब पटल वाले जो टिमिर है उनमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने बताये थे वो आप लिख सकते हैं प्लस में दोशा नुसार क्या लक्षन आए द्वितिय पटल आश्चित है तो कृच्च, साध्या और तृतिया में यापे कहलाता है। तो टिमिर नॉर्मली पूछे तो यापे आपने अंसर करना है ने लेकिन पटलों की according उसकी साध्यता साध्यता अलग है प्रथम में साध्य है, दूतिय में कृष्च साध्य और दृतिय में याप है इन मॉडरन तिमीर can be correlated with cataract Thank you